Hello and welcome to Corel Tutorials for beginners. दोस्तों, आज की क्लास में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम सीखेंगे बिटमैप को। एक बिटमैप हमने छोटा सा एलिमेंट निकाला है ग्राफिक का, इससे हम बॉर्डर बनाएंगे पोस्टर के लिए। हमें 4 कलर के पोस्टर्स वगैरह डिज़ाइन करने होते हैं किसी जलसे के लिए, किसी प्रोग्राम के लिए, तो उनके लिए बॉर्डर वगैरह अच्छे डालने होते हैं कलरफुल। तो उसके लिए हम कलरफुल बॉर्डर बनाना सीखेंगे। और आज की क्लास शुरू करने से पहले आप सभी से फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, जिन लोगों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए इस रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें ताकि हमारा चैनल सबसे पहले देख सकें। साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि सब नोटिफिकेशन पा सकें। चलिए ज़्यादा वक्त न लेते हुए शुरू करेंगे आज का वीडियो। तो सबसे पहले दोस्तों, मैंने आज ये गूगल पे सर्च किया, इमेजेस में जाकर वेक्टर बॉर्डर, और ये बहुत सारे ऑप्शंस दिखाए इसने। मैंने यहाँ एक थोड़ा सा बोल्ड सा ये खूबसूरत बॉर्डर का इमेज कॉपी करी, कोरल में पेस्ट करी। अब इसको हम, ये देखिए बिटमैप है ये अभी 300 dpi की, हम इसको कोरल ट्रेस चलाएंगे सबसे पहले। ये देखिए लाइन आर्ट चलाएंगे। देखिए जल्दी जल्दी मैं आपको आसान तरीके से बताऊंगा किस तरह से आप, देखिए ट्रेस हो गई। हम इसको जूम करके देखेंगे इसकी डिटेल्स। इसको यहाँ से थोड़ी सी हम डिटेल्स बढ़ा लेंगे, यहाँ से स्मूथिंग थोड़ी सी और कर लेंगे, तो ये ओके कर लेंगे। रिमूवल वाला ऑप्शन हम क्लिक करेंगे ताकि इसमें जहाँ बीच बीच के पोर्शन में वाइट दिखा रहा है इसको रिमूव कर देगा, ये सही ट्रांसपेरेंस आएगा। अब ओके कर देंगे। देखिए ट्रेस हो गया। अब ये हमारा वेक्टर हो गया। अब इसमें हम पूरे कलर चेंज कर सकते हैं। अब हमें देखना है और उसको थोड़ा सा समझना है कि हमें कितना डिज़ाइन यूज़ करते हुए चलना है या पूरी फ्रेम को यूज़ करना है। देखिए हमारे पूरा फ्रेम बनाएंगे हम, तब ये बॉर्डर सही बनेगा। सबसे पहले हम इसको अनग्रुप करेंगे, अनग्रुप ऑब्जेक्ट्स, ऑल ऑब्जेक्ट कर देंगे, अनग्रुप ऑल ऑब्जेक्ट्स। अब हम इसमें कलर फिल करने शुरू करेंगे सबसे पहले, या इसको ग्रुप रखेंगे हम पूरे डिज़ाइन को एक साथ, और यहाँ से हम स्मार्ट फिल से फिल करेंगे कलर। देखिए सपोज हम ग्रीन लेंगे यहाँ से, पहले इसमें लीव्स में ग्रीन डालेंगे, शुरू से देखते हुए आराम से फिल करते हुए चलेंगे। यहाँ पे फिर कलर चेंज करेंगे, कोई भी कलर हम यूज़ कर लेंगे, थोड़ा सा डार्क लेंगे, मजेंटा ले लेते हैं। दिखाने के लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर यूज़ कर रहा हूँ ताकि आप बाद में अपने हिसाब से मॉडिफाई करते हुए चेंज कर सकें। देखिए ये देखिए हम इसकी लीफ को यहाँ पर, इसको जहाँ जहाँ ये लीफ इस तरह की है इसको एक ही जैसा कलर रखेंगे। फिर हम कलर चेंज कर लेंगे फिर से। ये तो ये पूरा फिल हो रहा है, तो हम इसको फिर से यहाँ से सेपरेट करेंगे। तो यहाँ से हम सेपरेट करने के लिए इसको 2 लाइन का पॉइंटर लेंगे और यहाँ से इसको इस तरह पॉइंटर लेंगे। फिर स्मार्ट फिल टूल लेंगे, ये हम इस तरह फिल कर लेंगे। इन लीफ को हम बाद में देखेंगे, फिलहाल इसी पर काम करेंगे छोटे छोटे एलिमेंट्स पर पहले। फिर से हम इसको सेपरेट करने के लिए देखिए ये लेंगे 2 पॉइंट लाइनर, यहाँ पर हम फिर से ग्रीन स्मार्ट फिल और लाइनर का यूज़ करेंगे हम। देखिए ये हमारा सेपरेट है तो यहाँ आसानी से हो जाएगा, ये भी सेपरेट है यहाँ हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा। देखिए यहाँ सेपरेट नहीं है तो हम इसको यहाँ सेपरेट करेंगे, इसको डिलीट करते रहेंगे छोटी छोटी जहाँ सेपरेट लगा रहे हैं हम। देखिए ये भी हो गया, ये ऑलमोस्ट ये सभी लीव्स हो गई। अब ये वाला डार्क कलर यहाँ बीच में फिल कर लेंगे हम एक बार फिर से। यहाँ से हम कलर पिक कर लेंगे यही सेम, और जहाँ जहाँ हम ये रह गया है ये फिल करेंगे इस तरह। देखिए एक सिमिलरिटी बनाने के लिए आप अपनी पसंद के और कलर भी यूज़ कर सकते हैं। मैं टेक्निक बता रहा हूँ, बाकी कॉम्बिनेशन आप अपनी पसंद के यूज़ कर सकते हैं। देखिए फिर हम स्मार्ट फिल लेंगे, यहाँ से ग्रीन वाला पिक करेंगे कलर और इन लीव्स में फिल करेंगे यहाँ इस तरह। देखिए सही है। अब हमें ये बाकी लीव्स के कलर डालने हैं। अगर हम चाहें इनमें एक कलर भी डाल सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट भी डाल सकते हैं। जहाँ से हमें फिल करना है उस हिसाब से मर्ज करते हुए चलेंगे। सपोज़ हमें इस लीफ में कोई कलर डालना है तो हम यहाँ से फिर से वो लाइनर टूल लेंगे अपना और इसको सेपरेट कर लेंगे इस तरह, जहाँ तक भी हमें एक जैसा कलर फिल करना है। देखिए हमने लाइन ली, शेप टूल लेंगे, लाइन को सिलेक्ट करेंगे, कर्व, कलर चेंज कर लेंगे ताकि हम देख सकें कहाँ तक है ये, इस तरह। अब इसको हम स्मार्ट फिल से फिल कर लेंगे। देखिए हमारा ये यहाँ से कनेक्ट है तो इसलिए यहाँ से भी ब्रेक करना पड़ेगा इसको।
देखिए अब ये हमारा स्मार्ट फिल सही काम करेगा। देखिए यहाँ से हमारा कनेक्शन ब्रेक नहीं हुआ है इसलिए ये पूरा फिल कर रहा है। अब ये देखिए आउटर आ गया तो अब ये सही काम करेगा। दोस्तों शुरू में एक पीस पे थोड़ी सी मेहनत हो जाएगी, बाद में हमारा पूरा फ्रेम बहुत खूबसूरत बनेगा और आसानी से बनेगा। सिर्फ एक एलिमेंट पे हमें मेहनत करनी है, बाकी जो हम लाइनें बना रहे हैं ये सेपरेट करने के लिए वो सब डिलीट करते हुए चलेंगे हैंड टू हैंड जहाँ भी हम बनाएंगे। देखिए ये एक लीफ बन गई, इसका हम चाहें अपनी पसंद से कलर चेंज कर सकते हैं या कोई भी। अब यहाँ इस लीफ का कलर कोई और कर देंगे, रॉयल ब्लू कर देंगे। यहाँ पर इसका कोई और कलर कर सकते हैं हम, यहाँ पर ग्लोरिया रेड कर सकते हैं। सिर्फ आपको दिखाने के लिए सेपरेशन कर कर दिखा रहा हूँ मैं, ताकि आसानी से सेपरेट कर कर आप अपनी पसंद से चेंज कर सकें। ये भी डाल सकते हैं, यहाँ पर रेड दे सकते हैं, रेड देते हैं फिलहाल। देखिए इसी तरह हम सेपरेशन करते रहेंगे। फिर से हम ये लेंगे, इस बार हम यहाँ से डिवाइड करेंगे और इस वाली डार्क वाली का कलर फिल करेंगे हम लीफ का। ये वाला कलर हमने यहाँ रखा था तो यही वाला कॉपी कर लेंगे। यहाँ हम सियान कलर देंगे या रेड कलर भी दे सकते हैं, हमने यहाँ रेड यूज़ किया है इस वाली लीफ में, तो ये डिलीट कर देंगे लाइन। ये देखिए यहाँ से हम इसको डिवाइड कर सकते हैं, सॉरी पेन टूल लेंगे इस तरह, शेप टूल, लाइन सेलेक्ट करके कर्व और इस तरह। देखिए यहाँ पर हम एक कलर सेपरेट यहाँ कर सकते हैं, फिर इसके बाद यहाँ पे करेंगे हम आगे, यहाँ पर हम सियान कलर ले लेंगे। अब हम इसको कहाँ से, दो जगह से हम इसको कर सकते हैं सेपरेट। ये देखिए एक यहाँ से और दूसरा यहाँ से। यहाँ पे स्मार्ट फिल टूल लेंगे, एक कलर फिल कर देंगे। देखिए अब इसकी डिलीट कर देंगे पॉइंट्स हमने जो बनाए थे टेम्परेरी, इसको हम रेड कर सकते हैं। यहाँ हम एक कलर, एक कलर यहाँ पर हम कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। अभी चेंज कर लेंगे, मजेंटा कर लेंगे, ऑरेंज कर लेंगे। यहाँ भी हम और कलर यूज़ कर सकते हैं, ऑरेंज यूज़ कर सकते हैं हम इसको भी। यहाँ मतलब मास्टर पीस में हमें सिर्फ मेहनत करनी है जो हम मास्टर बना रहे हैं। ये एक देखिए जो कलर हमें अच्छा लगेगा यहाँ पर हम अब इस वाले पर हम मेहनत करेंगे। कहाँ कहाँ सेपरेट करना है हमें, देखिए यहाँ से करेंगे हम इसको सेपरेट इस तरह से। यहाँ पर एक सेपरेशन डालेंगे। देखिए हम इसको यहाँ से बेजियर टूल ले लेंगे ताकि हम हैंड टू हैंड कर्व बना सकें। एक यहाँ से लेंगे हम, ये देखिए अब यहाँ से स्मार्ट फिल लेंगे। ये हो गया हमारा। इसका कलर हम ये ऑरेंज कर सकते हैं, ब्लू कर सकते हैं। यहाँ पर हम इनके ऑप्शंस देखिए, यहाँ पर रॉयल ब्लू इस तरह। यहाँ पर कोई नया कलर देना चाहें नया भी दे सकते हैं, बाकी कंटिन्यूटी रखना चाहते हैं तो कंटिन्यूटी उसी में रख सकते हैं हम कलर्स में। देखिए अभी फिर ये आ गया। यहाँ पर हम ये सेपरेट है, इसको आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पर इस लीफ को सेपरेट कर लेंगे। दोस्तों ये वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये फ्रेम वाले, बॉर्डर वाले, क्योंकि ये अक्सर ज़रूरत पड़ती है हमें, ये हमेशा ही ज़रूरत पड़ती है और हमें यूज़ बहुत आते हैं ये चीज़ें। तो इसको ध्यान से देखें और पूरा वीडियो देखकर ऐसा बनाने की कोशिश करें। ये देखिए कहाँ कहाँ से डिवाइड करना है वो अपनी आइडियाज़ के हिसाब से आप, ये देखिए यहाँ पर हमने ऐसा करा, इसको रेड कर देते हैं। इसमें हम यहाँ से कंटिन्यूटी ला सकते हैं इस तरह। देखिए ये आ गया। इसको भी सेपरेट कर लेंगे यहाँ से हम, देखिए इस तरह से। अब हम इसको यहाँ से अलग कलर इसमें डालेंगे। देखिए इसके हम इसको सेपरेट कर सकते हैं, एक इसको सेपरेट कर सकते हैं हम यहाँ से।
इसको हम सेपरेट यहाँ से कर देंगे। इसमें स्मार्ट फिल से फिर से कलर फिल करेंगे, यहाँ ये सेपरेट इनके कलर चेंज कर देंगे इस तरह से। इस वाली लीफ पे काम करेंगे, इसको यहाँ से सिंपली सेंटर से डिवाइड कर देंगे और इसमें फुल में एक ही कलर कर देंगे, कोई परेशानी नहीं है इसमें। इसको हम कोई सियान दे देते हैं फ़िलहाल। इसको पूरे को एक ही कलर भी कर सकते हैं, चाहें तो डिफरेंट भी कर लें। यहाँ पे छोटा सा इसका सेपरेशन बना सकते हैं, यहाँ पर इसका सेपरेशन बना सकते हैं, ये देखिए इस तरह। फिर स्मार्ट फिल लेंगे, एक यहाँ फिल करेंगे, एक यहाँ और एक यहाँ। इसको हम सियान दे देंगे। अब इसका चेंज कर देंगे क्योंकि यहाँ सियान दे दिया हमने। इसको मजेंटा कर देंगे, इसको रेड कर देंगे। देखिए अब ये हमारा कलरफुल एक फ्रेम तैयार हो गया ऑलमोस्ट। अब ये सर्कल्स रह गए हैं, सर्कल्स के कलर दे देंगे इनके। यहाँ पर कोई तीसरा अलग ही कलर लेते हैं इसके लिए। देखिए स्मार्ट फिल से यहाँ से हम कोई ये यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये दिखेगा नहीं, ब्लाइंड कलर है। ग्रीन ले लेते हैं कोई अच्छा फ्लोरिसेंट थोड़ा सा, ये सही है, ये चलाते हैं सब में। इसमें सर्कल्स में एक सा कलर कर देंगे। ये देखिए अब हम बिहाइंड वाले को सिलेक्ट करेंगे, ब्लैक को, शिफ्ट के साथ पूरे डिज़ाइन को सिलेक्ट करके बाहर लाएंगे, ये देखिए इस तरह। और ये हमारा पूरा डिज़ाइन फ्रेम तैयार। इसको डिलीट कर देंगे, अब इसकी ज़रूरत नहीं है। सपोज़ कीजिए हमारा पोस्टर है 23 इंचेस बाई 18 इंचेस से प्रिंट होगा पेपर पर, 18 बाई वर्टिकल 23 इंचेस इस तरह। और हमारा प्रिंटिंग एरिया रहेगा, कंटूर करेंगे कंट्रोल F9 से 0.5 इंचेस का, स्टेप 2 ले लेंगे हम।
या एक ही स्टेप लेंगे इसका हम 0.25 का ये प्रिंटिंग एरिया हमारा हो जाएगा। कंट्रोल के से ब्रेक अपार्ट, फिर से इसको कंटूर करेंगे, इस बार 1 इंचेस कर लेंगे, 1 इंचेस ज़्यादा हो जाएगा, 0.75 कर लेंगे, 0.75 इंचेस। ये हम बॉर्डर रखने का साइज बंद कर देंगे। ब्रेक कंटूर अपार्ट, बाहर वाली ब्लैक लाइन को नन कर देंगे, डिलीट, इसकी ज़रूरत नहीं है। हमें इसके अंदर बॉर्डर रखना है, तो हम सबसे पहले एक गाइडलाइन लेंगे सेंटर में P, इसी तरह टॉप से सेंटर लेंगे P, और इसको सिलेक्ट करेंगे बॉर्डर को। इसका साइज हम रखेंगे 0.75 इंचेस, 0.75 इंचेस जो हमने बॉर्डर का फ्रेम का साइज रखा है इस तरह। अब हम इसको टॉप से मिलाएंगे, शिफ्ट के साथ बाहर वाले फ्रेम के टॉप लेफ्ट देख लेंगे हम इसको जिस तरफ फेस रखना चाहते हैं फ्रेम का, इस तरह रखते हैं, ठीक है, ये अच्छा है। अब हम इसको इस तरह यहाँ से मूव कर कर एक कॉपी करेंगे, ये देखिए बिल्कुल सही जगह पर है। फिर इसको रिपीट कर देंगे कंट्रोल are से। देखिए अभी ये ज़्यादा लग रहा है तो हम इसको इस वाले को डिलीट कर देंगे और इसको हल्का सा ड्रैग कर कर बड़ा खींच लेंगे। स्नैपिंग ऑन करेंगे गाइडलाइन से ताकि हम इसको हल्का सा इसको इस तरह कर लेंगे। फिर इसको एक पीस की कॉपी हम बाहर लेंगे, इसको फ्लिप करेंगे इस तरह। देखिए यहाँ छोटी सी चीज़ एक समझने की है बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए इसका फेस राइट साइड हमारा बाहर जा रहा है तो हमें आउट साइड करना है, तो उसको फ्लिप करेंगे इस तरह। अब इसको फिर से रेड आउटलाइन को आउटर को सिलेक्ट करेंगे, टॉप और लेफ्ट से अलाइन करेंगे, ये हमारा परफेक्ट है। अब हम इसको कॉपी करेंगे यहाँ इस तरह, एज से मिलाएंगे इसकी यहाँ पर, इसी तरह एक कॉपी और करेंगे, फिर से इसको एज से मिला देंगे, यहाँ पे देखेंगे, और ये हमारा फ्रेम का ऑलमोस्ट तैयार हो गया। अब हमने 0.75 इंचेस इसकी विड्थ रखी है, तो 0.75 इंचेस का एक रेक्टेंगल लेंगे, 0.75 इंचेस, कंट्रोल क्यू से कर्व कर देंगे इसको, टॉप से फिर से इससे मिलाएंगे, टॉप लेफ्ट, और इस ब्लैक आउटलाइन के इस स्क्वायर को सिलेक्ट करेंगे, शेप टूल लेंगे और इस एक साइड के कॉर्नर को डबल क्लिक से डिलीट कर देंगे। फिर इस बॉर्डर को इधर लेफ्ट वाले को लेंगे, इससे ट्रिम कर देंगे। फिर इसको सिलेक्ट करेंगे, फ्लिप करेंगे मिरर वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल, फिर यहाँ पर इसको राइट साइड वाले को टॉप को लेंगे, इसके साथ इसको ट्रिम कर देंगे। ये देखिए कॉर्नर परफेक्ट हमारा बनकर आएगा फ्रेम का। अब ये वाला हमारा बिल्कुल परफेक्ट है, इस वाली साइड से हमें इसको मिलाना है तो हम इसको यहाँ से ट्रिम कर लेंगे। गाइडलाइन से एक बॉक्स लेंगे ओवर साइज का, इसको यहाँ से ट्रिम कर लेंगे जितना आएगा। देखिए इस तरह, इसी तरह ये तो सही है, परफेक्ट है। इसको यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, एक साथ ग्रुप करेंगे, ग्रुप ऑब्जेक्ट्स, और इसको फ्लिप कर देंगे यहाँ। ये देखिए, इसी तरह इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे, डिलीट करके देख लेंगे, देखिए ये, और ग्रुप कर लेंगे इनको दोनों को एक साथ। इस बार बॉटम फ्लिप कर देंगे वर्टिकल। ये देखिए, अब हम इसको बॉर्डर को चाहें डिलीट कर सकते हैं या हम सिर्फ बाहर आउटर का डिलीट कर देंगे और इनर रख लेंगे। इनर को एक कंटूर करेंगे कंट्रोल F9 से 0.032 इनसाइड, इस तरह। ज़्यादा है 64 कर देंगे, 08 कर देंगे, इतना सही है। हम इसको ब्रेक अपार्ट करेंगे, देखिए, फिर आउटर को उड़ा देंगे, डिलीट। इसको ब्रेक अपार्ट करेंगे, पहले इसको बाहर वाले को डिलीट करेंगे और इसकी लाइन की थिकनेस हम दे देंगे थोड़ी ज़्यादा, 0.5 की जगह हम 2 पॉइंट की कर देंगे, ये देखिए 3 पॉइंट की कर देंगे, 4 पॉइंट की कर देंगे, जितनी भी हम थिकनेस चाहें बॉर्डर की। ये देखिए, एक पोस्टर हमारा पोस्टर के लिए बॉर्डर एकदम परफेक्ट साइज का तैयार हो गया है। बहुत अच्छा पोस्टर के लिए हमारे ये रहेगा। अब इसके अंदर हम अपने शेप्स वगैरह ड्रॉ करके, टेक्स्ट फिट करके आराम से डिज़ाइन को पूरे कंप्लीट कर सकते हैं। आगे आने वाले वीडियो में दिखाऊंगा मैं आपको किस तरह बाकी के पोस्टर को भी डिज़ाइन करेंगे। हम इसी फ्रेम को यूज़ करेंगे। आने वाली वीडियो में दिखाऊंगा बाकी पोस्टर के डिज़ाइन करने का। जल्दी ही नए वीडियो के साथ हाजिर हूँगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में नीचे लिख भेजिए और इस डिज़ाइन की वेक्टर फाइल मैं आपके लिंक में डाल दूंगा, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और यूज़ भी कर सकते हैं अपने प्रोफेशनल प्रोजेक्ट में। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। देखते रहिए CorelDRAW tutorials for beginner. Thank you for being a part of CDTFB family. Thank you for watching.